हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं filmykhichdi, मैं हूं रूना आशीष। और चलिए Indian Idol के बाद एक बार फिर से Indian Idol की बात करते हैं और फिनाले के बाद भी। अब Indian Idol super dancer के सेट पे पहुंच गया है, तो कैसा रहा उनका ये पूरा माहौल बताने के लिए और रिव्यू देने के लिए मैं आ गई हूँ। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो बुलाया गया that was निहाल को। निहाल ने वैभव और सौमित के साथ देखा जो तुझे यार ये वाला गाना गाया और ब्यूटीफुल निहाल इतने एनर्जी के साथ गा रहे थे कि देख के बहुत अच्छा लग रहा था। दूसरा जो बुलाया गया that was Arunita को बुलाया गया, जो कि florina के साथ परफॉर्म करने वाली थी और गाना था ओ मेरे सोना रे। एंड अब से बहुत अच्छा गाया। मैं इतना बोल सकती हूँ कि अरुणिता गेव that option कि कई सालों पहले जब ये गाना आर डी बर्मन साहब रिकॉर्ड कर रहे थे और आशा जी बहुत बेहतरीन गा रही थी, तो शायद ऐसा हो सकता है कि कभी ये दूसरी आवाज़ में भी रिकॉर्ड किया जा सकता हो। वो होप आपको देती है अरुणिता। ये गाना बहुत सुंदर गाया है। मतलब सीरियसली मैं भी सोच रही थी कि हाँ कभी अरुणिता को ये गाना मिल जाए आज के ज़माने में तो कितना अच्छा लगेगा, उतना ही अच्छा लग रहा था। It was nice. In fact बाद में जो मामा जी हैं परेश जी, उन्होंने एक जो उनका शेरो शायरी वाली बात थी, पवन को कहा कि चलो तुम एक शेर सुनाओ अरुणिता के लिए जो मैंने लिख कर लाया है। और जब ये एक शेर फिनिश हुआ तब पवन और अरुणिता एक दूसरे को देख रहे थे and I think that was one of the दिल को छू लेने वाला इमोशन था, क्योंकि आप दस महीने से एक साथ हैं, एक साथ ग्रो हो रहे हैं, नई नई चीज़ें सीख रहे हैं और फिर वो मोमेंट आता है जब you feel like कि उप्स अब नहीं होगा। वो that was quite heart touching moment. और फिर दानिश आए। दानिश ने जो गाना गाया that was हुस्न जाना की तारीफ़, जो कि परी के साथ मिलकर या परी को रिप्रेजेंट कर रहे थे। uh, बहुत सालों पहले मैंने एक बार राहत फ़तेह अली ख़ान साहब का इंटरव्यू किया था और उस समय मैंने उनको कहा था आपको नहीं लगता नुसरत साहब बहुत जल्दी इस दुनिया से रुखसत हो गए? He said yes. लेकिन दानिश अगर इस तरीके से नुसरत साहब के गाने गाते रहेंगे, I am not gonna miss him hundred percent. उसके बाद एस एम पी को बुलाया गया, संचित और वर्तिका के साथ थी वो, और अंख लड़ जावे। I think S M P के साथ बैठ के ना उसकी स्टाइल को बहुत सारा डिस्कस करना चाहती हूँ मैं। बहुत यूनिक स्टाइल है, येट वेरी इंडियनाइज्ड। अगर मैं ये बोलूँ कि वेस्टर्न म्यूज़िक को वो कब अपने स्टाइल में ढालकर इंडियनाइज्ड कर लेती हैं, वो देखने लायक होता है। Nicely done. उसके बाद पवन और अरुणिता का धड़क वाला गाना था, जिसे सुनकर एक बार फिर से मैं पास्ट टेंस में चली गई। उसके बाद पवन, अमरदीप और अमित का गाना था ए दिल है मुश्किल। मैं इसमें बोलूँगी कि ये जो गाना जब इसमें कैमरा के पहले पास में पवन थे, उसके बाद पीछे बैकग्राउंड में अमित और अमरदीप डांस कर रहे थे। सीरियसली ऐसा लग रहा था कि अगर कोई गाना गा रहा है तो वो है पवन, और पवन के इस गाने पर अगर कहीं कोई डांस हो सकता है म्यूज़िक को रिप्रेजेंट करने के लिए या इमोशन को रिप्रेजेंट करने के लिए, तो वो काम अमरदीप और अमित निभा रहे थे। और फिर जो मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी, मुझे वो देखने को मिल गया, यानी पवन परफॉर्म कर रहे थे अपने आ, अलग अलग साज के साथ। उन्होंने जो गाया गिटार के साथ, तनु इतना मैं प्यार करा, फिर ढोलक के साथ धूप से निकल कर ये वाला गाना गाया और तबला के तबला बजाते हुए किसी नज़र को गाया। मैं क्लीन बोल्ड हो गई <laughs> और मैं क्या वहाँ बैठा हर कोई क्लीन बोल्ड था। अब इस दौरान मेरी पवनदीप के पिताजी से भी बात हुई, जस्ट एक अनऑफिशियली हम लोग बात कर रहे थे, बधाई देने के लिए भी मैं लगा रही थी और कुशल क्षेम पूछने के लिए भी मैंने फ़ोन लगाया था। दैट टाइम उन्होंने कहा कि ये पांचों बच्चे एंड पवनदीप, ये छः लोग छः अलग अलग नगीने हैं, ये सारे ही नगीने फिल्म इंडस्ट्री, म्यूज़िक इंडस्ट्री में चमकते रहें, मज़ा आ जाएगा। ये सब जब एक साथ रहेंगे, एक साथ गाएंगे। इन सब बच्चों को बोला एक से बढ़कर एक सिंगर्स हैं, ना कोई ऊपर ना कोई नीचे, बस एक नंबर था, किसी एक को देना था तो मेरे बच्चे ने वो काम किया, उसकी मेहनत पे भी मुझे बहुत गर्व है। लेकिन ये छः लोग, मैं इनसे बहुत प्यार करता हूँ। वाह भाई, मतलब आप मम्मी पापा का भी प्यार पा रहे हैं, दूसरे के मम्मी पापा का भी प्यार पा रहे हैं। <laughs> ये छः लोग तो सैल्यूट के लायक हैं। <laughs> चलिए फ्रेंड्स, आपको ये संडे का episode कैसा लगा लिख कर बताइए। जय हिंद।